नमस्कार दोस्तों मैं एक्जाम टेटोरियल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हमारी मुलाकात आप से कई दिन बाध हो रही है लेकिन इस मुलाकात में जैसे कि आप देख पा रहे हैं Cantonment Board पुने च्छावनी के लिए 2020 के लिए vacancy दी गई है यह vacancy Cantonment Board दिलही के अंडर में आएगी जो की पुने च्छावनी के लिए है यानि कि आपकी posting जो है वो पुने च्छावनी में होगी हाला कि इसमें जरूर के आधार पर Ministry of Defense के निर्देश्णों के अनुसार आपकी posting कहीं पर भी हो सकती है कि देश के किसी भी इस्थान पर हो सकती है इस बार जो वेगिंसी दी गई है वो जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर हिंदी टैपिस्ट एस्टियो यानि कि सब डिविजनल ऑफिसर के लिए vacancy दी गई है इसमें किस category के लिए कितनी vacancy दी गई है किस post के लिए exam pattern क्या रहने वाला है आपका exam pattern क्या रहेगा उसमें selection process क्या है सारी की सारी चीज़े हम इसमें cover करने वाले है age limit क्या है exam fees क्या है सारी की सारी चीज़ें लेकिन दोस्तों आगे चलने से पहले आदे हमारी चनल पर पहली बार व होने पाए तो बिना देर की वेचली शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह गौर्मेंट टाफ इंडिया का है प्रधा निदेशाल है रक्षा संब्धा भारत सरका रक्षा मंत्राल है दक्षणी कमांड कॉंडवा मार्ग पूने छावनी ठीक है य यहां जूनियार हिंदी ट्रांसलेटर के लिए जो वेगेंसी अपकल 7 पद दिय गए हैं जिसमें समयन के लिए 5 पद हैं OBC के λिए कोई पद नहीं दिये गए ST के लिए कोई पद नहीं है, ST के लिए कोई पद नहीं है और EWS के लिए दो पद यहाँ पर दिये गए हैं यानि कि OBC, ST, ST के candidates आप सामान में यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं इसके लिए जो age limit है आपकी वो 18 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए 15 January 2022 को आपकी age limit calculate की जाएगी 15 January 2022 को आपकी जो उम्र है वो 30 साल से जादा और 18 साल से कम की नहीं होनी चाहिए हमारी दूसरी वेकेंसी है सबडिविजिनल ओफिसर की सबडिविजिनल ओफिसर में आपके कुल 89 पद दिये गए हैं इन 29 पदों में सामाने वरगे के लिए 36 पद हैं, OBC के लिए 23 पद हैं, SC के लिए 10, ST के लिए 4 पद हैं और EWS के लिए 16 पद दिये गए हैं इसमें जो age limit है वो 18 से 27 साल की दी गई है, 15 January 2022 को आपकी अधिक्तम age 27 साल और नियूंतम आयू 18 साल की होनी चाहिए अगला है हिंदी टैपिस्ट के लिए, हिंदी टैपिस्ट में आपकी एक वेकिंसी दी गई है, जो की EWS कटेगरी के लिए आरक्षित की गई है इसमें भी आपकी जो आयू सीमा है वो 18 से 27 साल की होनी चाहिए यहाँ पर हम देख लेते हैं educational qualification सबसे पहले junior हिंदी translator के लिए यहाँ पर आपका master degree होना चाहिए या कि हिंदी में या कि English में किसी compulsory subject के रूप में या किस selective subject के रूप में होना चाहिए या फिर आपका जो medium of examination है वो आपका English medium में होना चाहिए या हिंदी में में होना चाहिए अगला है दूसरा master degree जो university से है वो आपका यादि हिंदी और English के अलावा है ठीक है यानि कि आपके जो master degree है आपने कुछ sciences में master degree कर ली है तो वहाँ पर भी आप apply कर सकते हैं लेकिन यादि आप वहाँ पर हिंदी या English दो में से कोई एक elective subject लिये हो यदि वह भी नहीं है तो आप master degree के candidate है यदि आपके पास master degree है किसी भी subject में तो उसका label हिंदी या English होना चाहिए और जो आपका medium of exam है वो आपका हिंदी या English होना चाहिए कुल मिलाकर आपके पास master degree किसी भी विश्रय में हो उसमें आपका जो medium है exam का वो हिंदी या English होना चाहिए या हिंदी या English आपका subject होना चाहिए example के लिए यदि आप MST किये हुए है और MST में आपने हिंदी मेडियम नहीं लिया हुआ है लेकिन आप उत्तरप्रदेश राज्य से हैं तो आपका जो medium होगा वो क्या होगा हिंदी या English ठीक है तो आप यहां पर apply कर सकते हैं लेकिन यदि आप आंदरप्रदेश राज्य से हैं या करनाटक राज्य से हैं तो वहां पर आपका जो medium है वो हिंदी या English ही होना चाहिए इन दोनों के अलावा कोई आप शेत्री भार्जा का medium लिये हैं तो आपकी माश्य टिकरी मान नहीं होगी अगला है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फर सब्डिविजनल आफिसर य हमारा छेुकेशनल क्वालिफिकेशन फर हिंदी टैपिस्ट के लिए आपका मैट्रिकुलेंशन होना चाहिए और हिंदी में 25 सब्द्र प्रतिमिनट की आपकी टैपिंग स्पीड होनी चाहिए अगला चीज है हमारा एकुनियर हिंदी टांस्लेटर के लिए जो आपका एक् और 80 नमबर के आपका translation का exam होगा यानि कि खुल 200 में से आपके 120 नमबर के objective exam होगे और 80 नमबर का descriptive exam होगा और दोनों का जो time duration होगा वो combine रहेगा यानि कि 2 घंटे का रहेगा यहाँ पर जो आपके objective test में होगे वो general English, general knowledge, hindi grammar और उससे translation से सम्बंधित आपके प्रस्ण पुझे जाएंगे और जो आपका translation करना रहेगा हिंदी से English में या English से Hindi में वो आपका 80 नमबर का होगा एक passage करना रहेगा अगला प्रस्ण है यह कि अगला है exam pattern for subdivisional, subdivisional के लिए जो exam pattern हो वो 1500 नमबर का होगा 1500 नमबर में आपका यह दो घंटे रहेगा जिसमें आपके 25 नमबर general knowledge या general aptitude से रहेंगे 25 नमबर general English से रहेंगे और 100 नमबर आपके technical part से रहेंगे यानि कि 25 आपका journal knowledge हो जाएगा, 25 English हो जाएगा और 100 नमबर आपका surveying से संबंदित प्रस्ण रहेंगे अगला है हिंदी टैपिस्ट, हिंदी टैपिस्ट के लिए भी आपका total 100 नमबर का प्रस्ण होगा age relaxation चाहते हैं तो OBC के लिए 3 साल की IUC में छूट दी गई है, SCST के लिए 5 साल के लिए IUC में छूट दी गई है उसके आगे हम आगे देखते हैं कि यह application form आपको भेजना कहां पर है यह application form आपको अपने जो लिफापा है उसको भेजना होगा ordinary post यहीं की साधाना डाग के द्वारा application for the post आप junior हिंदी translator या जिस भी post के लिए आप apply कर रहे हैं यह application for the post आप sub-regional officer grade 2 यह application for the post आप हिंदी tapist इसके बाद आपको principal director defense states southern command near ECHS polyclinic कॉंडवा रोड पुने महाराष्ट यह और pin code 4104 इस पर आपको भेजना है यहाँ पर आप screenshot ले सकते हैं इसी address पर आपको इसी तरह से लिख कर भेजना है इसके बाद बात आती है कि आपका application fees कितनी लगेगी तो जो आपकी application fees है वो 200 रूपए लगेगी यहाँ पर 200 रूपए आपकी जो application fees है वो principal direct defense state southern command पुने के favor में आपका वनबानी है जहाँ जो आपकी paypal at होगी union bank of india headquarters southern command branch पुने यहाँ पर woman candidate, candidate belonging to hc, hc, service man और ews candidate के यहाँ पर जो candidate apply करेंगे उनके लिए fees में छूट दी गई है यानि कि यहाँ पर जो fees भरनी है वो सिर्फ सामान वर्ग और अन पिछला वर्ग की अप भेर्थियों को भी fees भरनी है इसकी अंत्री तिथी आपकी पंद्रा जनवरे 2022 दी गई है हमने आपको बता दिया है तो दोस्तों यदि आप इस form को apply करना चाहते हैं तो आप इस form को apply क शुरू कर दें दोस्तों उमीद करता हूँ आपको दी गई जनका जिस समझाई होगी किसी भी doubt के लिए किसी भी तरह की प्रशन के लिए आप हमें comment box करके बता सकते हैं या पूछ सकते हैं हम आपकी साहता के लिए तयार हैं अब आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में तब आपके लिए नमस्कार धन्यवाद